बिहार की राजनीति में एक बार फिर से हलचल मची हुई है। नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव एक साथ नजर आए हैं और अटकलें लगाई जा रही है कि नीतीश कुमार फिर से इंडिया गठबंधन में शामिल हो सकते हैं। आज हम इसी पर चर्चा करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं रंजीत। देखेंगे नीतीश कुमार का बदला हुआ रुख, इंडिया गठबंधन में हो सकती है वापसी। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की हालिया गतिविधि ने राज्य की राजनीति में उथल पुथल मचा दी है। पिछले कुछ दिनों में उन्होंने कई प्रमुख विपक्षी नेताओं से मुलाकात की है, जिसमें यह कयास लगाए जा रहे हैं कि वे इंडिया गठबंधन में शामिल हो सकते हैं। कुछ सूत्रों के मुताबिक नीतीश कुमार ने हाल ही में एक बंद कमरे में बैठक की है, जिसमें विपक्षी एकता पर चर्चा हुई है। अगर वे वाकई में इंडिया गठबंधन में वापस आते हैं तो यह फिर से राष्ट्रीय राजनीति में एक बड़ा बदलाव होगा। tejasvi yadav के साथ दिखे नीतीश कुमार, क्या है इसका मतलब? हाल ही में एक सार्वजनिक कार्यक्रम में नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव एक साथ नजर आए। दोनों नेताओं की मुलाकात ने राजनीति हलकों में नई चर्चा को जन्म दे दिया है। क्या ये मुलाकात सिर्फ एक औपचारिकता थी या इसके पीछे कोई राजनीतिक संदेश छिपा है? कुछ विश्लेषकों का मानना है कि यह दोनों नेताओं के बीच फिर से गठजोड़ का संकेत हो सकता है। अगर ऐसा होता है तो आने वाले चुनाव में इसका क्या असर पड़ेगा, इस पर हम गहराई से चर्चा करेंगे। इंडिया गठबंधन की बात करें तो नीतीश कुमार की भूमिका बेहद महत्वपूर्ण हो सकती है। उनकी राजनीतिक रणनीति और अनुभव विपक्षी दलों के लिए फायदेमंद साबित हो सकते हैं। अगर वे वापसी गठबंधन में शामिल होते हैं तो यह भाजपा के खिलाफ एक मजबूत मोर्चा बन सकता है। लेकिन सवाल यह है कि क्या नीतीश कुमार इस बार गठबंधन में एक अस्थायी भूमिका निभा पाएंगे या फिर से किसी कारणवश दूर हो जाएंगे? अगर नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव एक साथ हो गए तो बिहार की राजनीति पर क्या असर होगा? अगर नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव का गठजोड़ फिर से मजबूत होता है तो इसका बिहार की राजनीति पर क्या असर होगा? क्या गठजोड़ राज्य की जनता के मुद्दों को सुलझाने में कारगर साबित होगा या फिर यह राजनीतिक गणित के तहत किया गया एक कदम होगा? बिहार के राजनीतिक माहौल और आगामी चुनाव पर इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है? तो दोस्तों, ये थी आज की राजनीतिक खबरें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमें बताएं कि आपकी राय में नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव का गठजोड़ कितना कारगर साबित हो सकता है। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए SARN india। जय हिंद।